आज बिल्लाहिमिन शहीतवानित वजीम बिस्मिल्लाहितौ अख्माने दोहीम अफ्लाम लेकूम दोस्तों मैं हूँ मौफिन दवा और आप लोग देख रहे हैं विर्चुल इस्टूरेंट सपोर्ट फर्विफिव यूट्यूब चैनल दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो फिएस 101 इंट्रोक्शन टू कंप्यूटिंग की हमारी जो अफाइनमेंट नमबर टू आई है उस हवाले से है तो चलिए दोस्तों हम लोग जो है सबसे पहले इस अफाइनमेंट की रिक्वाइर्मेंट को देखते हैं और फिर इन्शाल्ला इसका स्लूशन जो है वो भी है आप लोगों के साथ शेयर करूंगा तो दोस्तों बढ़ते हैं हम अपनी इस अफाइनमेंट के क्वेस्टन की जाने इसमें हमें जो है एक क्वेस्टन दिया गया है जिसमें हमें कहा गया है देर आर फोर प्राफिफीज ए बी फी एंड डी इन दा रेडी क्यू फॉर अंदर जो है हमारे पास चार जो है वो प्राफिफीज है उसमें ए है बी है सी है और हमारे पास डी है इसके बाद दोस्तों हमें नीचे जो है वो प्राफिफीज ए बी सी दी दिये गए है और आगे जो है हमारा टोटल पी यू टाइम दिया गया है जो के मिली सेकंड के अं इंस्ट्रक्शन दी गई है, the prophecies enter in the ready queue, in the sequence, हमारा जो ready queue है, हमारे जो prophecies है, वो इस sequence के साथ जो है, वो ready queue में आते हैं, पहले जो है, वो B आता है, उसके बाद हमारे पाद D आता है, उसके बाद जो है, हमारे पाद C आता है, and our pick by the dispatcher, और dispatcher जो है, उनको pick करता है in the same order, इसी order में, value of time slice is 2 millisecond, हर जो हमारी value है, वो 2 millisecond है, time slice की, the dispatcher pick a process from the ready queue and send it to the process for execution, जो dispatcher है, वो जो है, एक process को pick करता है, वो CPU को देता है, और CPU जो है, उसे execute कर देता है, अब हम लोगोंने this assignment के अंदर क्या करना है, दोस्तों, इस assignment के अंदर हम लोगोंने करने ही, दो काम है, draw the ready queue for the above given process, हमने जो है, वो ready queue का diagram बनाना है, और दूसरा जो है, draw the step 5, pictorial diagram of the above given scenario in the context of multi programming, दोस्तों, हमारे पास जो है, वो दो किसम की programming है, एक multi programming है, एक single programming है, जो हमारी single programming, उसमें तो एक single process जो है, वो executor, जो multi programming है, वो at the same time, जो है, different processes को execute करते हैं, with the help of the time slice, time slice के थ्रू, इन दोनों को हमने कैसे try करना है, हम उस पे चलते हैं, दोस्तों, इस assignment को जो है, वो मैंने खुद directly try करके नहीं दिखाया, बलके आपको try करना सिखाता हूँ, क्योंकि मुझे फिर बाद में यही question आते हैं, कि सर, हम इसको किस software के अंदर try करें, तो दोस्तों, ये assignment बिलकुल आप चाहें तो इस assignment को जो है, अपने जो आपका जिस word file के अंदर भेजनी है, उसी के अंदर भी drag कर सकते हैं, आप इसको paint में भी drag कर सकते हैं, आप इसके लिए uml diagrammer एक software है, जिसके तुरू हम pictures वगरा, diagram वगरा बनाते हैं, उसके तुरू भी, या Microsoft video के तुरू भी, लेकि आपको समझा देता हूं कि आपने कैसे इस diagram को ड्रा करना है, तो उसके लिए Microsoft word open करते हैं, मैंने start के button पे click किया, already जो है, वो word को मैंने open किया हुआ है, तो ये Microsoft word है, ये आप लोगों के सामने आ गया है, अब इसमें आप लोगों के सामने आ गया है, अब इसमें आप लोगो और shapes पे जाना है, और यहां पे जो है, वो कोई भी एक shape select कर लेनी है ready queue के लिए, तो यहां पे जो है, मैंने ये एक shape select की है, और जैसे ही मैं shape को छोड़ता हूं, तो यहां पे देखें, आपके पास shape के different colors भी आ गये हैं, तो हम इन में से कोई एक color pick कर लेता हैं, तो ये हमार nemus度 भी पास, जो है, वो Q का concept है, अब stack के उपर क्या होता है, कि जो चीव आपकी बाद में रिखी जाती है, वो पहले वहां से निकाली जाती है, ये आपका concept है, और दूसरा Q का concept है, Q में क्या होता है, जो पहले आया है, वो ही पहले निकलेगा, यानि first in first out, और जो stack है, वो जो है इन्पुट करने हैं, तो उनको इन्पूट करने के लिए हमारा at starting point होगा और एक एंडिइंग पॉइंट होगा, तो यहां पे आपने जो है, उसको भी arrow से रिप्रिजेंट कर ढरना है, यहां पे आपको फारे arrows दिये गए हैं, तो यहां पर यह वाला arrow में लेता हूँ और यहां पर जो है, मैं एक arrow लगा दिया, इसका मतलब यह है कि हमारा जो एक process है, वो इधर से in होगा, और इधर से जो है, आगे out होगा, उसके लिए भी हम arrow बना देते हैं, आप इसी अपने जो processes हैं, हमारे पास देखें, चार processes हैं, A, B, C और D, और हमें इसी assignment के अंदर बताया गया कि आपका हर जो process है, वो उसका sequence बताया गया, उसका order बताया गया, assignment के अंदर ही हमें बताया गया कि पहले B process आएगा, फिर D आएगा, फिर A आएगा, और फिर C आएगा, तो उसके लिए भी हम लोग एक process के लिए जो है, आप कोई भी एक symbol ले सकते हो, यहां पे जो है मैं, जैसे हमने ready cube बनाया है, वैसे ही मैं processes के लिए बना रहा हूँ, तो यह हमारे पास एक symbol आ गई, और इसको आप right click करके add the text करेंगे, तो यहां पे आपके पास text भी add हो जाएगा, और इसका आप 5 जो है, वो भी बड़ा कर सकते हैं, यहां पे जो 11 है, मैं इसको जो है, वो 20 कर दोता तो यह देखें, यह हमारे पास एक process है, तो यह हमारा ready Q के अंदर एक process आ गया, लेकिन हमारा ready Q के अंदर पहला process आना है, वो है हमारे पास B, तो यहां पे जो है, वो मैंने B लिख दिया, आप देखें, यह process पहले आया है, तो यह यहां से out भी जो है, वो पहले होगा, आप अब देखें आपने करना किया इसी तरह के जह है वो तीन प्राफिस और लेने क्योंकर टोटल हमारे चार हैं तो इसको मैंने कंट्रोल डी करके डुप्लिकेट किया आप और भी जड़ा कर सकते हैं यहां पे देखें मैंने इसको रखा इसी तरह कंट्रोल डी करके मैंने एक औ order D बताया गया था और तीसरे का order जो है वो A बताया गया था और हमें जो है आखरी का वो C बताया था और इसी sequence के साथ जो है हमारे prophecies आएंगे अब आगे जब prophecies ready Q के अंदर आ जाते हैं तो हमारे पाफ एक FPU के अंदर ही हमारा लगा होता है dispatcher जो के ready Q से उन processes को लेता है और FPU को देता है execution के लिए अब आपने क्या करना है आपने एक dispatcher बनाना है तो इसी को आपने control D करेंगे तो आपके पास एक और उसी तरह की shape बन जाएगी इसको जाए मैं थोड़ा फट छोटा कर लेता हूँ इस पर right click करके add text करेंगे तो इसको आप लिख दें जी dispatcher अब इसका भी आप font बड़ा कर सकते हूँ यहां से मैं इसको कर देता हूँ 14 पर यह dispatcher आ गया और dispatcher से आगे जो है हमारे CPU को process जाएंगे अब आगे जो है आप एक arrow लगाएं और यहां arrow लगाने के बाद जो है इसी dispatcher को आप control D करेंगे तो आपके पाए एक duplicate copy बन जाएगी और यहां पे आप जो है इसको लिख दें फी पी यू तो यह हमारा फी पी यू आ जाएगा आप देखें हमारा जो सबसे पहला process है वो B है dispatcher जो है वो B को वहां से fetch करेगा fetch करने के बाद CPU को देगा और CPU जो हमारे उस process को execute कर देगा इस तरीके से तो हमारी दोस्तों पहली जो diagram है वो complete हो जाती है इसके बाद आती है हमारी दूसरी डायग्राम दूसरी डायग्राम के अंदर हम लोगोंने क्या करना है दूसरी डायग्राम के अंदर हम लोगोंने एक और जो है वो डायग्राम बनानी है जिसके अंदर टाइम स्लाइस के हवाले से हम लोगोंने बताना है तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि कैसे हम लोगों ने इसको बनाना है आप इनी की जो है वो duplicate copies बना ले जो हमारे पास processes है इसको जो है मैंने सब को select करके control D किया तो मेरे पास एक duplicate जो है वो copy बन गई अब इस duplicate copy से हम लोगों ने इन सारे processes को आगे execute करना है इनका आपने टाइम भी लिखना है कि कितना कितना ये टाइम ले रहे हैं और हमारे पास जो time slice available है वो कितना है तो हम लोग यहाँ पर मैं एक text box ले लेता हूँ जिसके through मैं लिखूँगा insight पर जाना ये देखें ये text box आगया text box में से आपने एक text box लिया ये text box आगया और यहाँ पर देखें आपका fix millisecond ये मैंने time लिखा और इसको जो हम छोटा करके और ये हमारा जो पहला process है D process ये हमारा जो है वो fix millisecond लेगा इसके बाद अगला जो process है वो हमारे पास जो है D का है तो D जो है वो हमारे पास आपको पता है हमें अफाइन्मेंट में भी दिखाया कि वो हमारा जो है बी जो है वो fix millisecond है और इसी तरह हमारा जो D process है वो हमारा जो है हमें बताया गया है कि D process जए वो 8 millisecond लेगा तो हमने जो है वो D के ऊपर लेकर जाना है तो यहां पर देखें मैंने इसको जो है वो D किया और यहां पे 8 millisecond हमारे पास आ गया इसके बाद अगला process जो था वो A था तो A जो है वो हमारे पास आपको पता है हमें बताया गया है कि 4 millisecond मैं इसी का एक और duplicate copy बनाता हूँ इसको मैंने select किया, control दी किया आप उपर से भी ज्या कर सकते हैं और यहां पर देखें यह हमारा जो है वो 4 millisecond लेगा और आखरी जो हमारा process है वो fee process है तो fee जो है वो हमारे पाफ जो है यहां पर हमें बताया गया कि 4 millisecond लेगा तो अब यहां पर देखें हमारी जो time flies है इसमें हमारे जो दो process है A process और fee process यह हमारे पाफ कम time लेंगे और जो D process है और हमारे पाफ B process है यह हमारे पाफ ज्यादा time लेंगे तो यहां पर हम लोगों ने चाहें टाइम स्लाइस भी दिखाना है तो उसके लिए भी आप उपर वाले इनी चार व बॉक्सिस को सेलेक्ट करें और नीचे जहाए कंट्रोल डी करें तो यह नीचे आ जाएंगे एक कॉपी बन जाएगी उनको नीचे रखें और यहां पर जो टाइम स्लाइस है हर किसी की वह तू आगे नेक्स्ट दूफरी आइट्वेशन के लिए भी आपको इनी बॉक्सिस की वह वह विरूरत है आप इनी फारे बॉक्सिस को जहां वह वह फिलेक्ट करें एक बार और यह हमारा फिलेक्ट होने के बाद इसको आप जो है एक ही बार गुरूप कर लेंगे तो अब आप ही आजाएंगे आप देखें हमारे पाफ जो हो टोटल टाइम फ्लाइफ जो है वो टू मिली सेकंड का है आप देखें पहली जब आइट्वेशन जो है वो चली तो हमारा जो बी है वो 6 मिली सेकंड का था तो 2 मिली सेकंड चले गया तो हमारे पाफ जो है वो 4 मिली सेकंड रह गया तो यह इस तरीके फे जो है हम लोगों ने जो हमारी फर्स्ट आइट्वेशन थी वो complete हुई फिर फेकंड आइट्वेशन complete हुई इसी तरह हम लोगों ने एक और आइट्वेशन बनानी है इसको हम दुबारा control D करेंगे हमारे पाफ एक और duplicate copy बन गई और इसको आप देखें पहले हमारे पाफ देखें फोर था तू चल गया तो तू रहा गया फिक्स था तू चल गया तो तू रहा गया तू था तो यह हमारा 0 हो गया और यह भी हमारा 0 हो गया तो end पर 2 millisecond की जगा पर मैं लेकर देता हूं जी F I M I F H finish कि यह वाला जो profit है यह हमारा जो है व और B यह बच गए हैं तो यहां पर देखें हमारे पाफ यह फिक्स था 4 रहा गया 4 में फिर 2 रहा गया तो यह 8 था fix तो यहां पर 4 आता है उसके बाद हमारे पाफ जो है अगला जब आईट्वेशन चलेगी तो उसमें देखें हमारे पाफ जो है इसको हमने आगे बनाया त जब अगली आईट्वेशन चलेगी तो अगली आईट्वेशन में देखें हम लोगों ने जो है इसको यहां पर चलाया और यह duplicate copy बनाने के बाद अब आखरी देखें हमारे पाफ जो है डी process डेता है तो इसको भी हमने zero किया और zero करने के बाद यहां पे भी हमने जो है वो finish इस तरीके से हमारा यह जो multi प्राफेशिंग का है इसमें होता यह है कि हमारा जो dispatcher है वो इने फारे ready queue में जितने भी processes होते हैं उनको लेता है और एक ही साथ जो हो CPU को देता है CPU जो है वो एक time slice define करता है और फिर हर processes को जो है उतना time देता है और उस time के बाद जो है फिर दुबारा जो है उफी जो है प्रॉफिस की बारी आती है तो दोस्तो इस तरीके से जो है आप लोगों ने इन दोनों डायग्राम को जो है ड्रा करना है अब जब ये ड्रा हो जाए तो आपने एक arrow के ज़री जो है इनको आपके जोडना भी है तो ये एक कर्व वाली एक एरो लेंगे यहाँ पर ऐने एक एरो ली और आपको देखें हमारा για जो है ये दुबारा एक चल गया और उसके बाद उसके बाद दोबारा ये जो प्राफिफ है ये दोबारा हम ये ही Control D करेंगे तो ये दोबारा हमारी LINE यह हो यहां сे Start होगी और आगे फिर इस पर आ जाएगी और फिर इसी तरह ये LINE लगाई हमने ये यहां पे देखें और फिर इसी तरह हमने एक LINE लगाई दोस्तों इसके साथ ही मैं आपको बताता चलूँ के मेरा एक और YouTube चैनल भी है जिसके ओपर मेरे short lectures available है 24 hour 7 teachers online है बहुत सारे दोस्तों ने देखा होगा तो आप उस चैनल को भी जरूर विविट करें और वहां पर जो lectures available है उसमें ये CS101 के भी है आप उससे भी जरूर फाइदा है और दूसरी बात ये है कि मैं ये assignments बनाता भी हूँ अगर कुछ बचे हैं मेरे पास जो job holder है जो जिनके पास time नहीं होता वो मुझे pay करते हैं और मैं उनको ये बना के दे देता हूँ तो अगर आप लोगों में से किसी ने बनवानी हो तो मेरी services जह है मेरी team जह है वो हाजिर है हम लोग जह है यही service academic services ही provide करते हैं दोस्तो उमेद है आप लोगों को assignment बढानी जह है वो आगे ही होगी समझ इंशाला आप सब लोग जह है आपने इस diagram को बहुत थोड़ा आगे पीछे कर देना है color scheme change कर देनी है तो इंशाला आप जह है वो सारे अच्छे number ले सकते हैं आपने copy नहीं करना किसी का भी वरना जह है वो सब का 0 आ जाएगा दोस्तो यह ती है हमारी आज की assignment PS101 की introduction to computing की उमीद है आप लोगों को idea मिल गया होगा 24hr7 teacher online को वरूर विविट करें और वहां पर जो मेरे short lecture available है उन फे भी वरूर फाइड आउटाएं मिलते हैं अगली किसी assignment solution के साथ या gdb solution के साथ उफकतत के लिए अला हाफिव